नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ तान्या सिंह। बिहार के राजनीति के रंगमंच पर एक बार फिर एक दिलचस्प मोड़ आया है। राजद के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने अपने दूसरे चरण की यात्रा की शुरुआत बांका जिले से की है। जनता से संवाद और उनके विचारों को जानने के उद्देश्य से निकल पड़े तेजस्वी अपनी यात्रा के दौरान बिहार की राजनीति में एक नई गर्मी लाने की तैयारी में है। उन्होंने पटना से बांका की ओर रवाना होते ही केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह पर सख्त प्रतिक्रिया दी और खुले शब्दों में चेतावनी दी कि यदि राज्य का माहौल बिगड़ा तो राष्ट्रीय जनता दल चुप नहीं बैठेगी। गिरिराज सिंह की आगामी हिंदू स्वाभिमान यात्रा पर कटाक्ष करते हुए तेजस्वी ने साफ किया कि यदि इस यात्रा से राज्य में सांप्रदायिक तनाव बढ़ा तो राजद अपना विरोध दर्ज करने में पीछे नहीं हटेगी। बिहार के इस राजनीतिक परिदृश्य को और अधिक पेचीदा बनाते हुए गिरिराज सिंह ने घोषणा की है कि वह 18 अक्टूबर से भागलपुर में हिंदू स्वाभिमान यात्रा का आयोजन करेंगे। यह यात्रा मुख्य रूप से बिहार के पांच मुस्लिम बहुल जिलों में होकर गुजरेगी। इसका उद्देश्य हिंदू समुदाय के आत्मसम्मान को बढ़ावा देना बताया गया है। गिरिराज के अनुसार उनके यात्रा सांप्रदायिक सौहार्द के खिलाफ नहीं है, बल्कि हिंदू समाज के हित में है। हालांकि बिहार की राजनीति में यह कदम राजद और अन्य विपक्षी दलों के लिए चुनौती बनता दिख रहा है। तेजस्वी यादव ने गिरिराज सिंह की इस यात्रा पर संदेह जताते हुए कहा है कि इसमें राज्य में अशांति फैल सकती है। उन्होंने स्पष्ट किया कि यदि बिहार में सांप्रदायिक सौहार्द को ठेस पहुंचती है तो उनकी पार्टी एक मजबूत रुख अपनाएगी। राजद का मानना है कि ऐसे समय में जब बिहार को विकास की जरूरत है, सांप्रदायिकता को बढ़ावा देने वाली गतिविधियां राज्य की प्रगति में बाधा बन सकती हैं। तेजस्वी ने जोर देकर कहा कि राष्ट्रीय जनता दल हमेशा से सांप्रदायिकता का विरोध करती आई है और वह इस बार भी पीछे नहीं हटेगी। सांप्रदायिकता के खिलाफ अपने मजबूत रुख के साथ राजद अपने मुस्लिम वोटरों को यह संदेश देना चाहती है कि पार्टी उनकी आवाज बनी रहेगी। तेजस्वी ने यह दावा किया कि बिहार में बीजेपी के खिलाफ केवल राजद ही मजबूती से लड़ रही है। उन्होंने अपने पिता लालू प्रसाद यादव का उदाहरण देते हुए कहा कि उनका परिवार और पार्टी हमेशा से सांप्रदायिक ताकतों का विरोध करते आए हैं। तेजस्वी का कहना है कि भाजपा और उसके समर्थक जैसे कि गिरिराज सिंह अपनी सांप्रदायिक नीतियों के माध्यम से राज्य की शांति भंग करने का प्रयास कर रहे हैं और यह राजद के लिए अस्वीकार्य है। दूसरी ओर गिरिराज सिंह का कहना है कि उनकी हिंदू स्वाभिमान यात्रा का मकसद किसी भी समुदाय के खिलाफ नहीं है, बल्कि हिंदू समाज को जागरूक करना है। उन्होंने विपक्ष के आरोपों को नकारते हुए कहा कि राजद का विरोध दरअसल बीजेपी की बढ़ती लोकप्रियता से उनकी असुरक्षा को दर्शाता है। बिहार के इस राजनीतिक संघर्ष में हर कदम पर आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है।
एक और राजद और उसके नेता तेजस्वी यादव सांप्रदायिकता का विरोध करते हुए अपने मुस्लिम वोट बैंक को सुरक्षित रखने की कोशिश कर रहे हैं, तो दूसरी ओर बीजेपी अपनी हिंदू समर्थक नीतियों के जरिए जनता के बीच पैठ बनाना चाहती है। इस तरह के राजनीतिक परिदृश्य में यह देखना दिलचस्प होगा कि गिरिराज सिंह की यात्रा राज्य के राजनीतिक समीकरणों को कैसे प्रभावित करती है। राजद को यह अवसर मिला है कि वह अपने मुस्लिम मतदाताओं को आश्वस्त कर सके कि वह उनके साथ हैं और वह भाजपा के खिलाफ एक सशक्त विकल्प है। तेजस्वी की बातों में यह साफ झलकता है कि वह सांप्रदायिकता के खिलाफ लड़ाई को केवल राजनीतिक लाभ के नजरिए से नहीं बल्कि एक सामाजिक जिम्मेदारी के रूप में देख रहे हैं। बिहार की जनता अब इस नई राजनीतिक उथल-पुथल को देख रही है और आने वाले दिनों में यह तय करेगी कि राज्य का भविष्य किस ओर मुड़ता है। अंततः यह देखना बाकी है कि गिरिराज सिंह की यात्रा और तेजस्वी यादव की प्रतिक्रिया बिहार के राजनीतिक समीकरणों में कितना बदलाव लाएगी। राज्य की जनता के सामने अब यह सवाल खड़ा है, क्या यह संघर्ष विकास की ओर ले जाएगा या फिर बिहार की राजनीति में एक और ध्रुवीकरण का दौर शुरू होगा। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए news24। धन्यवाद।